आज मैं चिकन लेक्पीस की रेसिपी त्यार कुरूंगे उसके लिए मैं टूच चिकन लेक्पीस ले रहे हूं प्यास थोड़ा से लेसिने द्रक नमक त्यास रख मिर्च एंड वान टेबल स्पून लेमन जूस लेक्पीस लगाने के लिए मुझे मसाला त्यार करना है उसके लिए यह जो चार चीज हैं इन्हें पहले ग्रैंड कर लोगी उन चार चीजों को मैंने ग्रैंड कर लिया है मैं इसके अंदर लेमन जूस नमक सुरख मिर्च एड़ करके इसे अच्छे से मिक्स करड़ोंगी बहुत ही मज़े के लैक्पीस बनते हैं इस तरह आप प्राई करें आप प्राई करें आप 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 एक लग पिक्स मैं प्रैट में अलग कर लोंगी इसके अंदर मैंने ये कट लिए जिए मूद में थार किया था ऑग भिश के अइसे फ हाथ की मदद से प्रैटल आप यदि एच ही इनदर चला जाए ज़ु आत्व को हुँआ coul अग उनिष कि पिस पे लिआ ईको आदु कि अधे गंटे के लिए इसे फिर्ज में रख दिया थम शौरा लगा के अब मैंने फिर्ज से निकाल लिए अब मैं से फ्राइ कर दोगी तीक पैन में में एक बड़ा चमच कुकिंग गॉल डाला है और इसे में हाइफ लेम पर गरम कर रहे हूं कि कुकिंग गरम हो गया है में में इसे मीडियम प्रिम कर दोंगी और इसके अंदर में यह इस अंतर में लोग प्रिम कर दोंगी डाइब STEVE दोई हराइब दोए को बाद इसके अवाइब आप तकु पार्ट मीं तक घूराइब एक सब्क्राइब के लिया रखने के लिए रखा वा का वन्हें बात होगी की इसकु चंच को तो घचने के रखने के बाद और १ी से pattका लगा वह दोगिंगी। ईसके जरू हो गई कि देखें रागर इसके लगावरना हैं दूसरे लेक्पीस की भी हम ऐसी साइट चेंज कर देंगे पहली साइट को मैंने पांच मिंट और दूसरी साइट को मैंने दस मिंट पकाया है लेकिन अभी मैं मजीरी से पकाऊंगी दस मिंट के बाद मैं इसके नीचे अब फ्लेम हाई कर दूँगी क्योंकि तकरीबन यह त्यार हो चुकी है इसके अंदर जो पानी है वो खुश करने के लिए मैं इसे हाई फ्लेम पकाऊंगी मैंने इसके साइट कर दिया है मैं आपको दुखा रहती हूँ यह देखें यह बन गए है इसके मैंने आपको पानी पुश कर लिया है चिकन पीश प्लेम बन कर दूँगी और इसे अलग से बिश में निकाल लूँगी मज़ेदार चिकन लेक पीश की रेसिपी जा रहे है इसके मैंने आपको कम बन ग्रीडेंस बताए लेकिन यह बहुत ही मज़े की रेसिपी है आप इसे ट्राइ करें आपको बहुत पसंदाएगी लेक पीश का कलर देख लें गोल्डन साय साथ मेंने इसके कैचप यूज़ किया है टमेटो कैचप आप मायो नीज देही का राइता चिटनी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंदाएगी तो इसको लाइक करें शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें अलाहाफफेस